आज जो मैं आपको movie explain करने वाला हूँ, इसका नाम है Frida और Frida Kaholo, एक Mexican artist के life पर ये movie based है, ये movie उसके controversial life पर biography है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे request करना जातो, अगर आपको वीडियो चलागता है, प्लीज इस वीडियो को like और comment ज़रू कर दिजेगा, और बिन season क्या है, इस movie में आगे हमें पता चलेगा, इसके बाद movie flashback में, जब Frida young थी, तब से start होती है, Frida अपने friends को लेकर, डियागो की painting देखने के लिए जा रही थी, डियागो उनकी university में nude painting बना रहा था, तो यही को देखने के लिए आया, डियागो हमारा और एक main character है, painting बनाते डियागो की wife भी वहाई, वो बहुत ही गुस्सा हो गई थी, क्योंकि उसे लगा कि डियागो का इस model के साथ भी चक्कर है, और actual में situation ऐसे ही थी, wife की जाने के बाद, उस model के साथ हो intimate होने लगता है, Frida और उसके friend से देख रहे थे, तो उसे आवाज लगा कर disturb करते हैं, यह उ अपने boyfriend के साथ थे, Nixon में वो उसके father के साथ दिखती है, उसके father एक बहुत अच्छे से photographer थे, उन्हें हमेशा से एक बेटा चाहिए था, तो Frida को एक बेटे की तरह ही वो treat करते थे, वो एक family picture ले रहे थे, उसमें भी Frida एक लड़के की तरह ही dress up हुई थे, एक दिन जब Frida जा रही थे, अचानक से गाड़ी में उसका accident हो गया, इस accident में उसे बहुत चोट आई थे, उसवर बहुत सारे operations हुए, डॉक्टर उसकी family से कहते हैं, Frida अब चल नहीं पाएगी, वो जब थोड़ी दिन बाद recover हुई, तो उससे घर लाय जाता है, उसकी पूरी body पर plaster था, उ drawing करना वो start कर देती है, एक दिन उसे उसका boyfriend मिलने के लिए आया, वो उसे देखकर बहुत ही खुश थी, इन्होंने कुछ बात दे की, फिर boyfriend ने कहा कि उससे अलग country में जाना पड़ेगा, Frida भी हसी कुशे उसे जाने देती है, उसे बहुत बुरा लगा था, boyfriend की जाने के बा तो कहती है, मुझे मेरे पेरों पर खड़ा होना है, फिर से नॉर्मल बनना है, आज फादर ने canvas और उसका stand Frida के लिए बनवा दिया था, यानि क्यों अपने bed में अच्छे सी painting कर सके, Frida प्रैक्टिस करती गई, और time कुजरता गया, उसकी health slowly slowly improve हुई, और एक दिन अपने प बुश्ती है, मेरे painting देखो, मुझे बताओ, क्या मैं इसे earn कर सकती हो, क्या मैं एक अच्छी painter हूँ, डियागो कहता है, जो real painter होता है, वो painting को छोड़ कर और कुछ कर नहीं पाता, अगर तुमें actual में painting अच्छी लगती है, जो तुम artist बन जाओगे, Frida कहती है, मुझे इन sell करकर, अपनी family को support करना चाहती है, डियागो ने उसे उसकी painting रखने के लिए कही, बात में इसे उसने notice किया, तो उसे ये painting बहुत अच्छी लगी है, वो Frida के घर पर आकर, उसकी और भी painting देखता है, डियागो actual में एक playboy type character है, उसके कौन टाइम में जो भी लड़की आती ह तो उसके साथ वो intimate होता है, Frida को doubt आता है, कि वो सिर्फ उसके साथ intimate होने के लिए तारिफ कर रहा है, इसके बारे में उसे बुछती है, तो गयता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है, ये painting उसे सच मुछ में अच्छी लगी है, इसके बाद डियागो Frida को एक party में लेकर गया, जहा पर Frida, डियागो की एकस वाईब से मिली, डियागो कुछ और लड़कियों के साथ था, तो Frida और डियागो की एकस वाईब इसके बाते करते हैं, फिर्टा वणडर कर रहे ही थी, कि डियागो इतने सारे लड़कियों को attract कैसे करता है, वो दिखने भी इतना खास नहीं है, ड 1907 से लेकर 1954 तक का है तब इटली में जो भी रिवलोशन चल रही थी इसलिकर डियागो उसका पार्टी में का एक फ्रेंड इनमें डिवेट होती है ये दोनों फिर एक ट्रिंकिंग गेम खेलने लग जाते है गेम चलते चलते फ्रीडा ने बॉटल उठाई और पूरी वो कटक कई इसके बाद म्यूजिक चलता है और वहाँ के होस्ट के साथ वो डांस करती है अर दे इंड उफिट उसने उसे किस भी कर लिया था कुछ दिनों में फ्रीडा और डियागो ये अच्छे फ्रेंड्स बन गए थे एक साथ थे तो डियागो उसे अपने स्टूडियो में बोलने के बाद ही एक दूसरे को किस कर लेते हैं अंदर जाकर एक दूसरे के साथ इंडिमेट हो गया इनका ये अफेर बहुत दिनों तक चला एक दूसरे के साथ बहुत ही खुश थे एक दिन डियागो ने फ्रीडा से शादी के लिए पूछ लिया फ्रीडा उस पर विल्य कि नहीं सिर्म उससे लॉयल रहना उसने उसे हा कह दिया इन दोनों की शाधी हो जाती है दियागो के लिए अच्छा नहीं लगता जैसे कहां मैं पता है फिलाज करने के लिए उसके फादर को बहुत सारे फाइनेंशल प्रॉलम्स आये थे इनके लोंस वेगरा पे करने वे भी डियागो उन्हें हेल्प करता है मैरेज के पार्टी में डियागो की फ्रेंड ने टोस्ट किया वो गहती है कि शादी पागल लोगों के लिए होती है इन्हें पता ही नहीं एक दूसरी से कितना चगणने वाले हैं एक दूसरी की लाइफ है बरबात कर देंगे इन सब कहती है तुमने इस से शादी किये फ्रीडा के एकसिडन की वज़े से वो सही से चलनी पाती है उसका बोडी शेप भी थोड़ा सा अलग हो चुका है डियागो की एकस वाइफ बहुत जादा घुसा करकर वहां से चली गई यह सब चीज डियागो सिर्फ देख रहा था तो इ भी नहीं करते है फ्रीडा ब्यूटिफुल और डियागो इतना जादा फैट है तो जोड़ी सही नहीं लगती है फ्रीडा ने कहा कि लोग क्या कहेंगे डियागो कहता है हम दोनों की जोड़ी पर सब लोग जेलस होंगे इतना हम एक दुसरे से प्यार करेंगे सुबा होने पर डियागो अपनी फैवरेट डिश का ब्रेकफास्ट कर रहा था फ्रीडा पूछती है कि यह किस ने बनाया डियागो कहता है मेरी एक्स वाइफ मेरे बच्चों के साथ उपई रहती है वो मुझे देखकर गई थी फ्रीडा इस वर बहुत ज़्यादा घुसा होगे उपर जो डियागो को डिशेश पसंन है यह वाला ना सिखाती है एक स्वाइफ ने कहा कि डियागो सिर्फ अपने आप से प्यार करता है कभी भी वो किसी का भी अच्छा आजबन हो नहीं सकता फ्रीडा कहती है कि मैं देख लोगी एक दिन फ्रीडा डियागो की स्टूडियो में आई तो इक न्यूट मॉडल को ड्रॉ कर रहा था फ्रीडा को इस बात से ज़्यादा कुछ भी प्रॉल्म नहीं होती है इन दोनों को आज बहार जाने का प्लान था या को घर पर ज़रा लेट पहुचा वो कुछ बहार ना बना रहा था पर फ्रीडा ने जब उसे स्मेल किया तो उसे पता चल गया कि डियागो उस मॉडल के साथ इंटिमेट हुआ था वो इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होगे पर उसे चेंज नहीं कर सकती है वो इसे कहती है कि हमें पार्टी में जाना है जल्दी से नहा कराओ इस पार्टी में बहुत ज़्यादा ड्रंक हो गया था तो फ्रिडा खुद उसे बहुत मारती है डियागो एक कम्यूनिस्ट पार्टी के लिए काम करता था पर जो अमिर लोग है उनके लिए पेंटिंग बनाता है अज डियागो को ओफर मिला है अमेरिका में उसका पेंटिंग का एक्जिविशन होगा वहाँ पर उसे ब बहुत ही खुश थी пять in वहाँ अमेरिका में बहुतकियों के साथ इंटिमेट होता था ये बाइसेक्षुल थी लड़कियों के शीट करता ही है तो वह जोतिनग के वहाँ बनेटिंग के साहँ अप तुम डियागो का इस तरह से बिहेवर किस तरह से एकसेप्ट करती हो फ्रिडा कहती है कि वो जो है वो है जब मैंने शादी की थी तो मुझे सब कुछ पता था अब मैं उसे चेंज नहीं कर सकते डियागो के साथ फ्रिडा भी पेंटिंग करती रहती थी एक दिन जब दोनों एक साथ है फ्रिडा न डियागो से कहा कि वो प्रेंगनन्ट है डियागो वरीड था फ्रिडा का बोन स्ट्रक्चर पूरी तरीके से बिगड़ा हुआ है उसे पूरी बॉड़ी में पेहन होता है ऐसे में अगर वो प्रेंगनन्ट है तो उसकी और बच्चे की दोनों की जाता है कुछ मंद्स बीत गए और अचानक एक रात फिडा को बहुत सारा ब्लीडिंग होने लग गया उसा हॉस्पिटल में एंडमेट किया तो उसका मीज कैरेज हो गया था वो होश में आने के बाद जब उसे नियूज मिली तो बहुत जादा डिस्टरब्ट थी उसके मदर को दिखने के लिए तो अपने बेड में थी उसकी डेट अब कभी भी हो सकती थी यहां पर बहुत सालों बात वो अपनी सिस्टर से मिलती है सिस्टर का अब डिवास हो चुका था उसका हस्बन उसे बहुत मारा करता था फ्रिडा को बहुत बुरा लगा चे लगा कि कारडन का में खैल रख रहा हूं वो अपनी वाइव से बहुत ही प्यार करते हैं इसके बाद ही फ्रीडा की मदर की टेथ होगे अमेरिका में डियागो को एक बड़ा सा काम मिला था वाल पर पेंटिंग करने का एक काम था तो उस पर वर्ग अपना स्टार्ट करता है डियागो कोने कहा कि मेरे प्रिंसिपल की खिलाफ है ओनर कहता है तो फिर तुम्हें यहां से जाना पड़ेगा डियागो अब भी इस बात पर सोच सकता है जब फिड़ा मैक्सिको से फिर से यूर्स आई तो इस बात को लेकर बात करते है डियागो अपने आपको डौट कर रहा था उ लोग हमेशा तुम्हारा नाम याद रखेंगे डियागो ने डिसाइड किया कि अपनी बेंडिंग नहीं मिटाएगा ओनर ने फिर जबरदस्ती वाल तोड़ दी यह सब चीज़े डियागो को इल्लीकल लगी वह अमेरिका में ही रहकर इस सब चीज़ों को फाइट करने वा कि उसके हस्बन के पास वापश चली जाए फ्रीडा कहती है अगर तुम्हें कुछ काम होगा तो यह सब चीज़े याद नहीं आएगी तुम ज़रा बीजी रहोगी सिस्टर को भी यह बात सही लगी डियागो आज कल कुछ भी पेंट कर नहीं रहा था उसका पूरा अब वो डियागो के साथ कोई भी रिलेशन्शिप नहीं रखना चाहती है रात में डियागों को से समझाने के लिए आता है कहता है उस सब बातों को कोई भी मिनिंग नहीं था मैं प्यार तो तुम से ही करता हूँ फ्रीडा कहती ही कि वो मेरी सिस्टर थी मैंने तुम्हें स पार्टी करती थी एक दिन डियागो की एकस वाइब उसे मिलने के लिए आई उसकी ऐसा भाला देखकर कहती है तुम्हें कुछ जॉब ले लेना चाहिए यानि तुम अपने बिल्स पे कर सको अपने लाइफ को जारा कंट्रोल में ले सको फ्रीडा ने भी यही किया अपने क लिए पिच्दान का खतरा है धियागो चाहता था कि फ्रीडा टॉस्की को उसके घर में रखे जहां वो सेफ रहेगा फीडा डियागो पर गुसा थी पर उसने उसे बहुत रिक्वेस्ट की तो मांच जाती है ट्रॉस्की फ्रीडा के घर पर आया उसके प्रोटेक्शन के लिए बहुत सारे लोग फ्रीडा के घर को प्रोटेक्ट करते थे एक रात ये सब मिलकर डिनर करते है डिनर के बाद टिया को फ्रीडा के साथ उसके रूम में जाना चाता था फ्रिडा ने इसके लिए उसे मना कर दिया उसने अब तक उसे माफ नहीं किया ट्रॉस्की ने फ्रिडा की जब मेंडिंग्स देखी तो उसे बहुत अच्छी लगी फ्रिडा को खुद के काम पर confidence नहीं था तो इसी वज़े से वो exhibition या अपनी painting ज़्यादा sale नहीं करती थी एक दिन ट्रॉस्की और फ्रिडा यह सब मिलकर pyramid देखने के लिए आए ट्रॉस्की ज़रा old है पर फिर भी यह pyramid चड़ना चाता था फ्रिडा भी decide करती है जो सही से चलनी पाती है पर फिर भी यह pyramid चड़ेगी तो उसकी फ्रिडा से कहता है मैंने दोनों बेटों को मार दिया गया मैं जो यह जंग लड़ रहा हूँ मुझे पता है कि मैं इसमें हारने वाला हूँ पर फिर भी लड़ने के अलावा और क्या किया जाया मुझे पता नहीं उसने फ्रिडा को समझाया तुमारी जो painting से इसमें यही पैन निकल कराता है तुमें लगता है तुमारी painting लोग को अच्छी नहीं लगेगी पर जो paint तुमारी painting में है यही paint बहुत सारे लोगों ने महसूस किया है इसके बाद जब यह दोनों घर पर आये तो एक दुसरे के साथ intimate हो जाते है इन दोनों के relationship आगे बढ़ रही थी पर ट्रॉस्की के wife को यह सब बात पता चल गी वो अपनी wife को जादा hurt करना नहीं चाता था तो वहाँ से वो चला गया डियागो फ्रीडा से बुच्छता है ऐसा हुआ क्या फ्रीडा कहती है उसने अपनी wife के लिए अपनी खुद की खुशी sacrifice कर दी डियागो को सब कुछ पता चला तो फ्रीडा पर बहुत जादा गुश्सा था फ्रीडा गयती है जैसा तुम्हें अब लग रहा है वैसा मुझे हमेशा लगता था इसके बाद फ्रीडा को आफर मिला और फ्रांस में उसकी पेंटिंग का एक्जिबिशन होने वाला था तो वो भी वहाँ चली जाती है वहाँ जाकर बहुत मज़े करती है अब फ्रीडा को डियागो से मिले हुए 10 साल हो चुके है 10 सालों में उसने रियलाइस किया कि वह सिर्फ डियागो से ही प्यार करती है यह चीज उसने लेटर में भी लिखी थोड़े समय बाद जब दोनों मिले तो डियागो से कहता है मुझे डिवास चाहिए हम दोनों के लिए यही करना सही होगा फ्रिडा कहेती कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ पर डियागो मानता नहीं डियागो एक कम्यूनिस्ट था तो गवर्मेंट की खिलाव जाकर उसने कुछ गलाज चीज़े की थी वो इस कंडरी से भाग चुका था तो फ्रिडा से ग्वेस्चन किये जाते है फ्रिडा कहेती है कि वो मैरा अब हस्बंड नहीं रहा फ्रिडा जादा ट्रबल में ना आए यही रिजन था कि डियागो उसे डिवास लेना चाहता था डिवास हो जाने के बावजूद भी फ्रिडा को जेल में डाल दिया जाता है डियागो को यह बात जब पता चली तो उसने गवर्मेंट पर बहुत जादा प्रेशा डाला फ्रिडा को फ्रिडा को फ्री करना ही पड़ता है फ्रिडा को जेल में रेने के लिए उसकी सिस्टर आई हुई थी उसे सौरी कहती है फ्रिडा कहती है सब कोछ गलती मेरी ही थी है जो तुम्हें उसके बास भेजना ही नहीं चाहिए था अपनी सिस्टर के साथ उसकी रिलेशन्शिप अफ सही हो चुकी है जैसे ही फ्रिडा की थोड़ी सी एज बड़ी तो अपनी बाड़ी में उसे बहुत जादा पेइन होता था उसकी हलत बहुत खराब थी जैल में रहने की वज़े से उसकी पेर की उंगलिया खराब हो गई थी डॉक्टर उसको वो काटनी बड़ी फ्रिडा की हलत के बारे में डियागो को पता चला तो उसके पास पहुच गया वो गहता है कि फिर से मुझसे शादी कर लो मुझे तुमारे साथ रहना है फ्रिडा कहती कि मुझे तुमारे रहम की जरूरत नहीं है मैं ड्रिंक करती हूँ, स्वेर करती हूँ तुम मेरे साथ खुछ रहनी सकते डियागो ने कहा कि तुमारे बीना मैं बरबात हो चुका हूँ मुझे तुमारी सबसे ज़्यादा जरूरत है फ्रिडा अब उसे एक्सेप्ट कर लेती है फ्रिडा की हालत खराब होती गई और सिर्फ अपने बेड में रहती थी उसका हमेशा से सपना था खुद की कंट्री में उसका एक्जिबिशन हो अब यह सपना उसका फाइनली कंप्लेट होने वाला है यह एक्जिबिशन देखने के लिए वो जाना चाहती थी पर डॉक्टर ने उसे मना किया था वो अपने बेड से ओड भी नहीं सकती उसने फिर कुछ लोग की हल्प ली और पुरे बेड के साथ एक्जिबिशन में पहुचा दिया मूवी के फस में हमने जो सीन दिखा था यह वही सीन था एक रात फ्रिडा और डिया को एक दूसरे के साथ थे डिया को कहता है हमें एक साथ पच्ची साल हो चुके है उनकी वेडिंग अनिवरसरी टू विक्स में थी उससे पहले ही फ्रिडा ने उसे गिव्ट दे दिया उसे नहीं लगता था कि वो अब दो विक्स भी जिन्दा रहे की उसने कहा मुझे जमीन में मत गाड़ना मुझे जला देना वो फेस से एकी जगा पर नहीं लेटना चाते इसलिए जलना चाते इस सीचुएशन की भी उसने पेंटिंग बनाई थी इसके तुरंद बाद उसकी डेट हो गए उसकी लाइफ में बहुत सारी हार्ड शेप थी पर हमेशा अपना जो भी पेंट था वो अपने काम में अपनी पेंटिंग में वो डालती रही और इसी वज़े से उसकी पेंटिंग बहुत ज़्यादा फेमस हुए इसी तरीके से मुवी इंड होती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा बहुत सारी मुवीज लेकर आते रहेता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करतीजे और बेल नोटिफिक्शन आयंगों दाउने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुवी के साथ तो प्लीज थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया